ये देखिए दोस्तों, आज मैंने बनाया है बहुत ही चटपटा खस्ता मसालेदार भरवा बाटी। यह खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और इसे बनाना बड़ा ही आसान है। इसके साथ खाने के लिए किसी दाल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, आप इसे चटनी के साथ या फिर ऐसे ही खा सकते हैं। तो फिर देर किस बात की, चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है दो कप गेहूँ का आटा। इसकी जगह आप मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, आधा छोटा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को अपने हथेलियों के बीच में इस तरीके से मसल करके डालेंगे, इससे अजवाइन का फ्लेवर बढ़ जाता है। अब इसमें डालेंगे एक छोटी कटोरी घी, जो कि छह बड़े चम्मच के बराबर है। घी की जगह आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी डालने से यह बाटी ज़्यादा खस्ता बनेगा। घी को आटे के साथ हमें अच्छे से मिक्स करना है। आटे में मोयन ठीक से पड़ा है कि नहीं, इसे चेक करने के लिए थोड़ा सा आटा अपने मुट्ठी में इस तरीके से बांधेंगे। अगर इस तरीके से मुट्ठी का शेप बन रहा है तो मोयन ठीक पड़ा है, अगर नहीं बन रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा घी और डाल दीजिए। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे गूंथ कर इसका एक डो तैयार करेंगे। इसका डो हमें ना तो बहुत ज्यादा टाइट रखना है और न ही बहुत ज्यादा सॉफ्ट रखना है। इसका डो हमें रोटी से थोड़ा सा टाइट बनाना है। तो ये देखिए, हमें इतना टाइट डो तैयार करना है। अब हम इसे ढक के 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। तब तक इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए एक पैन में डालेंगे तीन चार चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और आधा छोटा चम्मच राई। राई और जीरा जैसे ही चटकने लगे इसमें डालेंगे दो तीन कटा हुआ हरा मिर्च और एक छोटा चम्मच कुटा हुआ अदरक। अब इसे थोड़ी देर के लिए पका लेंगे ताकि अदरक का कच्चापन चला जाए। इसके बाद इसमें डालेंगे एक छोटी कटोरी हरा मटर। मैं यहाँ फ्रोजन मटर का यूज कर रही हूँ। अगर आप फ्रेश मटर का यूज कर रहे हैं तो मटर को थोड़ा सा उबाल लीजिएगा। इसके बाद इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ सबसे पहले डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच खटाई पाउडर। खटाई पाउडर आप इसमें जरूर डालें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास खटाई पाउडर नहीं है तो आप लास्ट में इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल दीजिएगा। अब इन सभी को दो तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे उबला हुआ आलू। यहाँ मैंने चार मीडियम साइज के उबले हुए आलू का यूज किया है। आलू को उबाल कर मैंने ठंडा कर लिया था। इसके बाद मैंने इसे मैश कर लिया है। आलू को आप ठंडा करके ही इस्तेमाल करें, नहीं तो हमारा मसाला गीला बनेगा। आलू को हमें दो तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनना है। इसके बाद इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा सा धनिया पत्ती। अब इसे मिक्स करते हुए फिर से एक मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि नमक मसालों के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। हमारा आलू का मसाला अब पक चुका है। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेट पर निकाल कर ठंडा होने देंगे। इधर हम अपने आटे को चेक कर लेते हैं। हमारा आटा भी अब सेट हो चुका है। इसे एक बार फिर से थोड़ा सा इस तरीके से मसल लेंगे ताकि यह चिकना हो जाए। अब हम इसकी लोइयां काटेंगे।
आपको जितना बड़ा बाटी बनाना है आप उतनी बड़ी बड़ी लोइयां काट सकते हैं। तो मैंने सारी लोइयां काट लिया है। अब एक लोई उठाएंगे और इसे अपने हथेलियों के बीच में गोल गोल घुमाते हुए इस तरीके से पेड़ा बनाएंगे। इसके बाद इसे अपनी उंगलियों की हेल्प से इस तरीके से कटोरी का शेप देंगे। आप चाहे तो इसे बेल कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा आलू का मसाला लेंगे और इसे इस कटोरी के अंदर अच्छे से भर देंगे और इसे दबाते हुए इस तरीके से पैक करेंगे। इसे हमें अच्छे से पैक करना है ताकि आलू का मसाला बाहर ना आए। इसके बाद इसे इस तरीके से घुमाते हुए इसका मुंह ऊपर से अच्छे से बंद कर देंगे। आप ध्यान से देख लीजिए, हमें इस तरीके से घुमाते हुए इसे पैक करना है। अब इसे फिर से गोल गोल घुमाकर अच्छे से राउंड शेप देंगे। तो एक बाटी अब तैयार है। इसी तरीके से हम सारी बाटियां बनाकर तैयार कर लेंगे। अब इसे सेक लेंगे। इसे सेकने के लिए आज मैं अप्पे पैन का यूज कर रही हूँ। सबसे पहले इसमें थोड़ा थोड़ा ऑयल डालेंगे। इसके बाद इसमें अपनी बाटियों को डाल देंगे। आप चाहे तो इन बाटियों को ऑयल में डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन डीप फ्राई करने से ये बाटियां बहुत ज्यादा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेंगी। अप्पे पैन में सेकने से इसमें ज्यादा ऑयल नहीं लगता है। जब ये बाटियां एक साइड से पक जाए तो इन्हें पलट देंगे और इसके दूसरे साइड भी इस तरीके से ऑयल लगा देंगे। जब ये दूसरे साइड से भी पक जाए तो इन्हें अलट पलट करते हुए इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक सेक लेंगे। इन बाटियों को सेकते समय हमें फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। इससे बाटियां अंदर तक एकदम खस्ता हो जाती हैं। आप देख सकते हैं कि इन बाटियों में गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है और ये अच्छे से सिक चुकी हैं। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी एकदम टेस्टी खस्ता और मसालेदार बाटी बनकर तैयार है। इनके क्रैक्स को ही देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितनी खस्ता बनी है। ये खाने में इतनी ज्यादा टेस्टी होती है कि इनके साथ खाने के लिए आपको किसी भी चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं। Take care and bye bye.